आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे gunjan saxena की। gunjan saxena का ट्रेलर अभी पूरी तरीके से तो ट्रेलर नहीं आया, बट इनकी मूवी जो है, इनकी बायोपिक, ये नेटफ्लिक्स पे रिलीज हो रही है। दोस्तों मैंने ये लेक्चर दो तीन महीने पहले बनाने की सोची थी, है ना, लेकिन मैंने सोचा कि चलो कोई बात नहीं, एक बार ट्रेलर आ जाएगा तब और ज्यादा एक्साइटमेंट होगी। तो आज हम gunjan saxena की बात करेंगे। अब इन पे मूवी आ रही है, ये आप पोस्टर देख सकते हैं इनकी मूवी का, ठीक है। कौन है ये? ये है janhvi kapoor, श्रीदेवी की बेटी, बोनी कपूर की बेटी। तो ये मूवी में नजर आएंगी। gunjan saxena को कारगिल गर्ल भी बोला जाता है। अब आप पोस्टर को ही आपको प, आपको पोस्टर देख के ही पता चल गया कि एयरफोर्स में थी। First air force women officer who went into war, पहली महिला थी, एयरफोर्स ऑफिसर थी जो वॉर जोन में गई। पंकज त्रिपाठी, कमाल के एक्टर पंकज त्रिपाठी भी gunjan saxena में नजर आएंगे और ये मूवी नेटफ्लिक्स पे रिलीज होगी। ये हॉल में, थिएटर्स में रिलीज नहीं होगी क्योंकि कोविड चल रहा है। कोविड के चलते बहुत सारी मूवीज जो हैं वो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे रिलीज हो रही हैं। गुलाबो सिताबो अमिताभ बच्चन और आयुष्मान खुराना की, वो भी शायद अमेजॉन प्राइम पे रिलीज हो रही है, ठीक है। तो हम इस लेक्चर में इनकी शॉर्ट बायोग्राफी देखेंगे। आप वेट कर रहे हैं इनकी मूवी का, मैं तो बहुत ही बेसब्री से वेट कर रहा हूं। हालांकि अभी तक रिलीज डेट सामने नहीं आई है। इस मूवी को जी स्टूडियो और धर्मा प्रोडक्शन, जो कि करण जौहर के अंदर आता है, उन्होंने प्रोड्यूस किया है। मुझे तो इनकी स्टोरी, पूरी स्टोरी देखनी है, ठीक है, क्या हुआ उस समय, एक एक चीज। रिलीज डेट जैसा कि मैंने बताया कि अभी सामने नहीं आई है। पिछले साल तक रिलीज डेट तेरह मार्च थी, तेरह मार्च दो हज़ार बीस, बट किसी को नहीं पता था कि कोविड आ जाएगा। तो अभी रिलीज डेट थोड़ी सी पोस्टपोन हुई है, हमको वेट करना पड़ेगा। बट इस लेक्चर में हम जानेंगे gunjan saxena ने क्या किया। शौर्य चक्र मिला था, पहली महिला है जिनको शौर्य चक्र मिला था, कमाल का काम, एक वीरांगना। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिर को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह आप लेक्चर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। दोस्तों StudyIQ का ऐप आया है, आप इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। हमने स्मार्ट कोर्सेज बनाए, आपको बहुत ज्यादा मदद करेंगे। ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। देखिए दोस्तों, अगर हम कारगिल वॉर की बात करें, जैसा कि मैंने बताया gunjan saxena को काल, कारगिल गर्ल बोला जाता है, ठीक है। जो कारगिल युद्ध हुआ था उसमें कमाल का शौर्य दिखाया था gunjan saxena ने, ठीक है। उस समय महिला पायलट जो थी, आज तो सोलह से ज्यादा, सोलह सौ से ज्यादा महिला पायलट्स हैं, ठीक है, वुमेन एयरफोर्स पायलट्स हैं और हमारे देश की सेवा कर रही हैं। पर उस समय ऐसा नहीं था, नाइनटीन नाइंटी नाइन की बात है, ठीक है। इसीलिए पहली महिला पायलट थी जो कि वॉर जोन में गई। भारत को पायलट्स चाहिए थी, पायलट्स की कमी थी, है ना, इसीलिए महिला पायलट्स को बुलाया। जो ट्रेनिंग हुई थी ना, जो पहला बैच था महिला पायलट्स, उसमें भी ये पहली थी, मतलब जो फर्स्ट बैच ऑफ पायलट्स था जिनको ट्रेन किया गया था, उसमें से थी gunjan saxena, समझ रहे हैं।
तो अगर हम कारगिल वॉर की बात करें दोस्तों, तो कारगिल वॉर पे मेरे बहुत सारे लेक्चर्स हैं, ठीक है, मेरे कम से कम 12 से 13 लेक्चर्स हैं, सब StudyIQ पे अवेलेबल है, तो आप देख सकते हैं। आप हीरोज ऑफ कारगिल देखिएगा, उसमें मैंने जितने भी कारगिल हीरोज हैं, ठीक है, सौरभ कालिया, कैप्टन सौरभ कालिया, विक्रम बत्रा, क्या गजब उनकी कहानी है, कैप्टन विक्रम बत्रा, और उनपे भी बायोपिक बन रही है, वो भी करण जौहर बना रहे हैं, ठीक है, उनपे भी मूवी बन रही है। मनोज कुमार पांडे, योगेंद्र यादव, शानदार कहानियां, वो सब अवेलेबल है StudyIQ पे। उनकी सेपरेट बायोग्राफी भी रिव्यू की है। विक्रम बत्रा की तो कमाल की कहानी है, मनोज कुमार पांडे की तो कहानी सुनेंगे आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। तो देखिएगा, पूरी परमवीर चक्र सीरीज का पार्ट भी है वो, तो उनकी बायोग्राफी मैंने रिव्यू की है, ठीक है। तो कारगिल वॉर क्या था आपको पता ही है कि देखिए 1999 की बात है, थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड आपको बता देता हूं, ठीक है, वरना फिर आपको मजा नहीं आएगा। पता होना चाहिए ना कि क्या हुआ था, gunjan saxena ने किया क्या था, कितनी मुश्किल कंडीशन थी उस समय। ये सब कुछ मई में शुरू हुआ था, 5 मई से 3 मई से सब कुछ शुरू हुआ था। एक्चुअली क्या है कि अगर हम कारगिल की बात करें, ठीक है, तो ये है जम्मू एंड कश्मीर का बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है। पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, जो कि सब कुछ हमारा ही है, बेसिकली सब कुछ हमारा ही है, पूरा का पूरा ये सब कवर ही है ऑलरेडी, इस पे मैंने लेक्चर्स लिए, आप देखिएगा। तो ये दो में डिवाइड है, एक है हमारा गिलगिट बाल्टिस्तान और एक है हमारा आजाद कश्मीर, जिसको पाकिस्तान आजाद कश्मीर बोलता है, लेकिन ये पूरा एरिया हमारा है। अब तो होम मिनिस्टर, डिफेंस मिनिस्टर सबने बोल दिया ना कि अब सिर्फ और सिर्फ बात गिलगिट बाल्टिस्तान पे होगी। अभी तो वेदर फोरकास्टिंग भी गिल, गिलगिट बाल्टिस्तान के लिए भारत ने जारी कर दिए थे, जब पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि यहां पे इलेक्शन करवाओ, ठीक है, बहुत ही करंट न्यूज है। तो भैया ऐसा है कि ये वाला जो एरिया है ये 1947 में, ठीक है, जो भारत पाकिस्तान के बीच में इनडायरेक्ट वॉर हुई थी, उसमें पाकिस्तान ने ऑक्यूपाई कर लिया था। हम इसको ले लेते, बिल्कुल ले लेते, हमारी सेना तो पहुंची गई थी यहां तक, बट कुछ ऐसे सर्कमस्टेंसेस बने जो हम ले, ले नहीं पाए, बट कोई बात नहीं, ठीक है। उसके बाद ये है अक्साई चिन, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा प्रॉब्लम रहती है, LAC, line of actual control, ये है हमारी एलओसी, ठीक है, ये पूरी बाकायदा डिमार्केटेड है, ठीक है। और अभी एलएसी पे चाइना और भारत के बीच में काफी स्टैंड ऑफ चल रहा है, वो आप देख ही रहे हैं। ये पाकिस्तान ने चाइना को गिफ्ट में दे दिया था, ठीक है, और ये आपकी शशगाम वैली, और ये पूरा भारत के पास है, ठीक है, अभी ऑफिशियली। तो अगर हम बात करें तो कारगिल ये आता है, ये आप देख रहे हैं। अब ये कारगिल जो है ना, यहाँ पे बहुत सारी माउंटेन पीक्स हैं, है ना, यहाँ पे हमारी बिल्कुल एलओसी के पास है, ठीक है, तो सेना जो है हमेशा तैनात रहती है। अब 1999 की बात है, अटल बिहारी वाजपेयी उस समय प्राइम मिनिस्टर थे, पाकिस्तान से रिश्ते बहुत बढ़िया हो रहे थे, बस सर्विस पूरी बस लेके गए थे ना अटल बिहारी वाजपेयी, तो कमाल के इंसान, कमाल के लीडर थे। भैया 12-13 पॉलिटिकल पार्टीज को साथ में लेके चलना बहुत मुश्किल। अटल बिहारी वाजपेयी की बायोग्राफी रिव्यू की आप देखिएगा। तो अब ऐसा है कि वो गए पाकिस्तान अपनी बस लेके, रिश्ते सुधारने की कोशिश, लाहौर डिक्लेरेशन साइन हुआ, बहुत अच्छी पिक्चर्स आई, लगा पाकिस्तान और भारत, पाकिस्तान भारत का छोटा भाई है, छोटा भाई भले ही समय पूरा बिगड़ गया है लेकिन है तो छोटा भाई, भारत ने हमेशा बोला है, ठीक है। तो अगर बात करें कि लगा कि सब कुछ बढ़िया हो गया, सब कुछ सुधर गया है, बट वही बात है ना कि पाकिस्तान की सरकार और उनकी आर्मी बिल्कुल अलग अलग दिशा में काम करती है। परवेज मुशर्रफ के कुछ और प्लान्स थे। पाकिस्तान का इतिहास मैंने पूरा कवर किया है, तेरह चौदह लेक्चर्स हैं। परवेज मुशर्रफ की बायोग्राफी, जियाउल हक की बायोग्राफी, बेनजीर भुट्टो की बायोग्राफी, आपको पाकिस्तान के बारे में अयूब खान, सब कुछ पता चल जाएगा, ठीक है ना। तो ऐसा है कि इधर आर्मी अलग है, इनकी सरकार अलग है। नवाज शरीफ तो अटल बिहारी वाजपेयी से गले मिल रहे थे, लेकिन पर्दे के पीछे परवेज मुशर्रफ ने ठंड का फायदा उठा के, क्योंकि फरवरी में बहुत ज्यादा कड़ाके की ठंड पड़ती है और ये भारत और पाकिस्तान की जो आर्मी है उसमें म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है कि आप भी अपनी सेना पीछे ले लेंगे, हम भी अपनी सेना पीछे ले लेंगे। लेकिन पाकिस्तान ने बदमाशी करके ये कारगिल वाले जो यहां पे इंपॉर्टेंट पीक्स थी ना, स्ट्रेटेजिकली बहुत इंपॉर्टेंट थी, वहां पे कब्जा जमा लिया, ठीक है। अब भारत को ये फरवरी में सब कुछ हुआ, नवाज शरीफ को कुछ पता ही नहीं क्या हो गया। वो अटल बिहारी वाजपेयी से दोस्ती कर रहे हैं, अटल बिहारी वाजपेयी को भी नहीं पता हो हुआ, पता लगा कि क्या हुआ। परवेज मुशर्रफ ने सारा खेल कर दिया। लेकिन परवेज मुशर्रफ की सबसे बड़ी बेवकूफी थी, ये ब्लंडर थी। परवेज मुशर्रफ को उसके लिए भर भर के कोसा गया, है ना। बहुत बुरी हार हुई यहां पे पाकिस्तान को, ठीक है। तो अब हमारी आर्मी ने, जब आर्मी को पता चला, जब मई आया, तीन मई की बात है, तीन मई उन्नीस सौ निन्यानवे, यहां पे कैप्टन सौरभ कालिया को भेजा गया, क्योंकि चरवाहों ने बताया इस एरिया में बहुत बड़ी गड़बड़ है, ठीक है। तो जब इंडियन आर्मी को पता चला तो कैप्टन सौरभ कालिया को भेजा, उनकी टुकड़ी गई, कैप्टन सौरभ कालिया को पकड़ लिया यहाँ पे पाकिस्तानियों ने। इतना भयानक टॉर्चर किया, उनकी आंखें निकाल ली गई, उनके नाखून उखाड़ दिए गए और बहुत टॉर्चर किया। उसके बाद उनको गोली मार दी गई, है ना। और फिर जब भारत ने कैप्टन सौरभ कालिया का ये मतलब देखा तो एकदम बबूला हो गए कि ऐसे कैसे हो गया। और फिर भारत ने ऑपरेशन लॉन्च किए, एक के बाद एक ऑपरेशन लॉन्च किए, ऑपरेशन विजय, उसके बाद पॉइंट फाइव फोर सिक्स जीरो, एक एक करके पीक्स को भारत ने ऑक्यूपाई किया। और 26 जुलाई आते आते पाकिस्तानी सेना को पूरी तरीके से खदेड़ दिया था पीछे, है ना, मजा चखा दिया था। और बहुत मुश्किल था क्योंकि हमको ऊपर जाना था। पाकिस्तानी जो आर्मी थी वो पहाड़ पे बैठी हुई थी, ठीक है, लेकिन हमको ऊपर जाना था। तो पाकिस्तान के पास बहुत स्ट्रेटेजिक पॉइंट्स थे, स्ट्रेटेजिकली वो इंपॉर्टेंट पोजीशन पे थे। यहां पे परवेज मुशर्रफ चाह रहे थे कि हाईवे काट दें और ये पूरा एरिया हमारा हो जाए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। हमारी आर्मी ने मजा चखा दिया। 26 जुलाई कारगिल दिवस भी उस दिन मनाया जाता है। 26 जुलाई आते आते भारत ने इस पूरे एरिया पे अपना कब्जा जमा लिया और भगा भगा के मारा सबको। और परवेज मुशर्रफ की बड़ी छीछा लेदर हुई उसमें, है ना। और उसके कुछ ही वक्त बाद परवेज मुशर्रफ ने तख्ता ही पलट कर दिया और हो गए प्रेसिडेंट, डिक्टेटर हो गए, एक तरीके से प्रेसिडेंट हो गए, डिक्टेटर क्या, ठीक है। अब दोस्तों इसमें gunjan saxena का बहुत बड़ा रोल है, ये आप देख सकते हैं, इसको पॉज करके देख लीजिएगा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट पीक्स हैं जो हमने लिया था, ठीक है, यहां से पाकिस्तानी सेना को भगाया था। अब हम बात करते हैं gunjan saxena. gunjan saxena ने क्या किया? gunjan saxena उस समय देखिए हमको ये जो बैटल है ये जमीन पे ही लड़नी थी, क्योंकि एयरफोर्स के लिए ऑपरेशन सफेद सागर, मेरा पूरा सेपरेट लेक्चर है, उसमें भारतीय एयरफोर्स ने क्या किया था कारगिल वॉर में वो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। एयरफोर्स के लिए मुश्किल थी, ठीक है, एयरफोर्स के लिए हमको ये जो पूरी बैटल थी जमीन से लड़नी थी, लेकिन एयरफोर्स का काम तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है भाई। सप्लाई जो है वो एयरफोर्स ही वो हेलीकॉप्टर से लेके जाएंगे, ठीक है। अब भारत चाहता था कि जितना ज्यादा हो जाए ये ऑपरेशन इफेक्टिव हो, इसलिए मतलब ये सारे ऑपरेशन इफेक्टिव हो, इसलिए gunjan saxena को उन्होंने बुलाया, ठीक है। अब gunjan saxena की बात करें दोस्तों तो 1975 में इनका जन्म हुआ। शुरू से ही वॉरियर रही है ये। इनकी जो फैमिली में है, भाई भी आर्मी में लेफ्टिनेंट कर्नल, पिताजी भी आर्मी में, ठीक है, कर्नल। तो पिताजी ने बहुत ज्यादा सपोर्ट किया। इस मूवी में एक डायलॉग है, लखनऊ की एक छोटी सी लड़की, ठीक है, जब मैंने ट्रेलर देखा था, ठीक है, ट्रेलर क्या बेसिकली एक टीजर था वो, तो इनके पिताजी ने बहुत ज्यादा सपोर्ट किया। इनके पिताजी जो बोलती थी, इनके पिताजी बिल्कुल पीछे खड़े रहते थे कि बेटा बिल्कुल परेशान मत हो, मैं हूं तुम्हारे साथ। आप समझ रहे हैं, 5 साल की उम्र में जब इन्होंने कॉकपिट देखा, जब इन्होंने एयरबेस पे एंट्री ली, तब इन्होंने डिसाइड कर लिया कि मुझे जाना तो एयरफोर्स में ही है। फिर इन्होंने ग्रेजुएशन किया अपना, अपना ग्रेजुएशन किया हंसराज कॉलेज से, और उसके बाद सफदरजंग फ्लाइंग क्लब को इन्होंने ज्वाइन किया, ठीक है। और उस समय नाइनटीन नाइनटी, अ, नाइनटीन नाइंटीज़ की ही बात है, इंडियन एयरफोर्स में भर्ती निकली थी, इन्होंने फॉर्म भर दिया, इनका सिलेक्शन हो गया। अब जब इनका सिलेक्शन हुआ तो 25 ट्रेनिंग पायलट्स थे जिनको ट्रेन किया जा रहा था, उनमें से ये एक थी, है ना, और ये सब महिलाएं थी। तो यहां पे इनकी ट्रेनिंग शुरू हुई और तभी शुरू हो गया बैकड्रॉप में मैंने जो आपको कहानी बताई, कारगिल वॉर 1999 में, 1999 में इनको बुलाया गया। इनफैक्ट बहुत सारे पायलट्स को बुलाया गया जिनकी जरूरत थी, ठीक है। उसके बाद इनको यह काम दिया गया कि आपको सबसे पहले तो जो हमारे सैनिक घायल हो रहे हैं उनको लेके आना है और सप्लाई भी आपको देनी है। तो उस समय दो पायलट्स को चुना गया था, एक थी फ्लाइट लेफ्टिनेंट gunjan saxena और फ्लाइट लेफ्टिनेंट श्री विद्या राजन। कितनी बड़ी बात है, इन दोनों को चुना गया और इन्होंने इससे पहले कोई एक्सपीरियंस नहीं था, फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस, ये पहली बार था जब gunjan saxena वॉर जोन में जा रही थी, ठीक है, एलओसी के पास से जाना था। रिपोर्ट्स में शामिल यह साबित हुआ है कि पाकिस्तानियों के पास बड़े बहुत मॉडर्नाइज्ड वेपन्स थे, ठीक है, स्टिंगर मिसाइल थी उनके पास। स्टिंगर मिसाइल पता है ना भैया, स्टिंगर मिसाइल से तो ये मुजाहिदीन ने, ये जो अफगानिस्तान सोवियत अफगान वॉर हुआ था, अफगानियों ने सोवियत को हरा दिया था। ये वो मिसाइल होती है जो आपके पास होती है, आप हाथ से ही इसको ऑपरेट कर सकते हैं। देखा होगा ना कि कंधे पे, कंधे पे रख के ही ये मिसाइल चलाई जाती है और पूरे के पूरे प्लेन को उड़ा सकती है ये।
तो gunjan saxena क्या कर रही थी, ये बहुत खतरा था, तो gunjan saxena ने क्या किया, चीता हेलीकॉप्टर को उड़ाया, जो मैंने आपको फोटो दिखाई थी। और चीता हेलीकॉप्टर ये कोई वॉर लाइक हेलीकॉप्टर नहीं होता है जैसे अपाचे होते हैं, ये बिल्कुल सिंपल हेलीकॉप्टर होता है, इसमें कुछ नहीं होता है। ये हेलीकॉप्टर सिर्फ और सिर्फ इवैक्यूएशंस के लिए यूज होते हैं और यही मेन काम था gunjan saxena। कहने का मतलब यह है कि अगर gunjan saxena वहां से अगर हमला होता, और हुआ भी इनके ऊपर जब एलओसी के बहुत करीब से जाती थी, है ना, पोजीशन भी पता लगानी होती थी कि पाकिस्तानी सोल्जर्स कहां कहां पे बैठे हुए हैं। एयरफोर्स ने इनका सबसे मेन काम था ऑपरेशन सफेद सागर। अगर हम बात करें एयरफोर्स का ऑपरेशन तो जुलाई तक चला है और उन्होंने बहुत ही इंपॉर्टेंट इनपुट्स दिए, बट टरेन ऐसी थी कि एयरफोर्स प्रॉपरली ऑपरेट नहीं कर पाई, हमको जमीन से ही ऑपरेट करना था, कैजुअलिटीज भी हुई। लेकिन यहां पे gunjan saxena को यह भी पता लगाना था कि पाकिस्तानी सोल्जर्स कहां पे छुपे हुए हैं, तो इन पे एक बार हमला भी हो गया स्टिंगर मिसाइल से, ये मरते मरते बची। सोचिए अगर ये हेलीकॉप्टर इनका क्रैश हो जाता और इनको अगर बंदी बना लिया जाता तो क्या हाल होता इनका। बट ये डटी नहीं, डरी नहीं और लड़ती रही है, कुछ भी हो जाए। ये खुद बताती हैं, इनका जब इंटरव्यू हुआ था ये खुद बताती हैं कि मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट था, मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट ये था और सबसे सेटिस्फैक्टरी ये था कि जितना ज्यादा हो सकूं मैं इवैक्यूएट करूं, हमारे जो सैनिक वहां पे लड़ रहे हैं उनको बचा सकूं। मेरे लिए सबसे ज्यादा यही सेटिस्फाइंग था, मुझे अपनी जिंदगी की कोई परवाह थी ही नहीं। मैं नहीं थी एयरफोर्स में, नहीं थी, लेकिन डिटर्मिनेशन बहुत ज्यादा था, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत सारे सैनिकों की जान बचाई और युद्ध का रुख मोड़ा इन्होंने। पाकिस्तानी सोल्जर्स की पोजीशंस भी बताई कि कहां पे वो छुपे हुए हैं, जिसकी वजह से इनको शौर्य चक्र मिला। शॉर्ट कमीशन सर्विस थी दोस्तों। उस समय क्या था कि परमानेंट कमीशन नहीं दिया जाता था, शॉर्ट कमीशन पे ही सात साल ये आर्मी में रही, है ना, शॉर्ट कमीशन, छोटी सर्विस। उसके बाद दो हज़ार चार में ये रिटायर हो गई, लेकिन इस समय परमानेंट कमीशन दिया जाता है। सोलह सौ से ज्यादा इस समय इंडियन एयरफोर्स में फीमेल फाइटर्स है। कितनी फीमेल यहाँ पे एयर फाइटर्स है, ये कितनी बड़ी बात है। तो इस समय महिलाएं भी बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रही हैं और हमारी आर्मी में कंट्रीब्यूट कर रही हैं। क्या बात है, बहुत सारी आपको फीमेल पायलट्स मिलेंगी और कमाल का काम, शानदार काम कर रही हैं। और gunjan saxena इन सब के लिए इंस्पिरेशन है। तो ये एक मूवी का जो अभी इनकी आई है, इस टीजर में डायलॉग है कि लखनऊ की एक छोटी सी लड़की जिसका एक बहुत बड़ा सपना था, बड़ी होके पायलट बनने का सपना, लेकिन जो दुनिया ये सोचती थी कि लड़कियां गाड़ियां नहीं चला पाती, क्या वो गुंजन को प्लेन उड़ाने देती? उस दीवानी को दुनिया की परवाह नहीं थी, बस अपने पापा पर भरोसा था। मैंने बताया ना, इनके पिताजी ने बहुत सपोर्ट किया, सबसे बड़ा सपोर्ट सिस्टम इनके पिताजी और इनके भाई भी, जो भी आर्मी, जो कि आर्मी में है, जो कहते हैं प्लेन लड़का उड़ाए या लड़की, उसे पायलट ही कहते हैं। क्या बात है, आसमान को तो इन्होंने छू लिया।
तो अब इनके ऊपर मूवी बन रही है और हम देखेंगे, ठीक है। janhvi कपूर इसमें लीड रोल में है जो gunjan saxena का रोल प्ले कर रही है, और पंकज त्रिपाठी gunjan saxena के पिताजी बने हैं, ठीक है। और नेटफ्लिक्स पे आएगी, जैसा कि मैंने बताया अभी रिलीज डेट इसकी फाइनल नहीं हुई है, मतलब कब रिलीज किया जाएगा अभी ये पता नहीं है, ठीक है। So we all are looking forward. आप भी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आप कितने एक्साइटेड हैं। ये देखिए, ये है रील, रियल लाइफ gunjan saxena और ये है रियल लाइफ gunjan saxena, ठीक है। तो ये है janhvi कपूर जो कि gunjan saxena का रोल प्ले करेंगी। तो जाते जाते इसी तस्वीर के साथ मैं छोड़े जा रहा हूं। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.